तो इस क्वेश्चन में कहा रहा है कि एक ये इंक लाई एक वेज है और ये इंक लाई है इंक नेशन एंकल 37 डिग्री है और इसके उपर एक वेज है और एक ब्लॉक है ऐसे इस वेज से पुली लगी हुई है तो इस पुली से बद हुई और ये रसी सीध है इस वेज में लग रही है तो क्वेश्चन में कहा रहा है कि अगर ये इधर 10 मिल पर समय जा रहा है और ये जो वेज है वो इस इंकलाईन के फ्रेम में इधर 5 से जा रहा है तो बताईए कि ब्लॉक सी की वेलस्टी कि पुली है तो पूरा पूरा कॉश्चिन ना का रहा है इसमें लाज आप मोसर की पर समय लिखने है अगर ये 10 से जा रहा है इसकी वेलस्टी पता है तो इसकी वेलस्टी पता है तो इसकी वेलस्टी पता है तो ये जो ब्लॉक सी है जब ये इधर जाएगा तो ये इधर जाएगा तो ας Kinberg है और उसके पासिंब सिंव होगी रक्राइब हो ऊपर के उरू गी ओई और साथ में जब इसके इसके साहर चलना है इसके पास पास वेलस्स्ट्री का आप अधि पास VLSTK उपर के उड़ी भी होगी, और शाथ में जब यह साथ चलना है इसके पास VLSTK सी X भी तो होगी अगर इस अगर इस अगर इस अगर ओला ब्लोक इधर भी जा रहा है नीशे भी आ रहा है और रसी अगर का मुर्त उपर होगा मतलब इसका motion में x इस block का motion x भी होगा य भी होगा तो y में मन करें तो vy उपर मानो मन करें तो नीचे मानो वो कोई problem ही है calculation मतातेगा calculate करने बाद अगर vy party बाता है तो यह block उपर जा रहा होगा और vy negative बाता है block नीचे जा रहा हो और vx तो आएगा ही आना भी चाहिए क्योंकि जब यह इधर जाएगा तो यह थोड़ा सा x में भी तो भागेगा नहीं तब को बी एक्स विवाई calculate करना है वही पुछा है find the velocity of c तो i और j के फार्म में हो आन सकता है चला calculate करते है अब इसमें कोई चीज है रसी भी है वेज भी है तो इसमें भी वेज कॉंस्टेंट भी लगाना है और इस ड्रीम कॉंस्टेंट दोनों लगाना है तो यह काम करते हैं यह जो pulley है, इसका जो acceleration है, velocity है, वो इस waste के बरावर हो, क्यों? क्योंकि पुली इस waste के उपर है, नहीं, तो मैंने क्या किया, और इस waste की वेलस्टी 5 मिंट पर सेकंड है, लेकिन यह A के रिस्पेक्ट में है, तो B की वेलस्टी A के रिस्पेक्ट में 5 है, तो हमेशा इस incline के surface के parallel होगी, नहीं, तो इसकी वेलस्टी incline के surface के parallel होगी 5 के बरावर होगी, तो इसकी वेलस्टी के पीछे ground firm में कितनी होगी, तो इसमें इस वेलस्टी को क्या करेंगा, आइड करेंगा, आप फिर सोचते है, तो B की जो वेलस्टी तुम लिखोगी, वो 5 ऐसे लिखोगी, और यह जो A है, इसकी वेलस्टी क्या है, 10 है, और यह वाला एंगल कितना है, 37 degree है, तो इसकी दिखावगी तो इह इधर चाहेगा, 5 से, क्योंकि यह relative वेलस्टी है, relative वेलस्टी waist की वेलस्टी incline की frame में horizontal होगी, तो यह 5 दिखा दिया, और 7 में इसको 10 दिखा दिया, ऐसे, ठीक इसको महनँ महना X1, इसको महना X2, इसको महना X3, तो अब इक क्योंस रिखेंगे, X1+, X2+, X3 बराबर चांस्ट, X1, X2, X3 बराबर चांस्ट, X1 के निचे लिखना बागी, X1 के निचे, यह जो ब्लोग है, यह उपर कोड़ जारा कितने है, भी य से, तो X1 को कम कर रहा होग तो हम क्या लिखेंगे, minus VY, यह ब्लोग उपर जायागा, तो X1 कम कर रहा हो, minus VY, अब पुली का सेंटर की बात करेंगे, यह जो पुली का सेंटर है, उसकी वेलास्टी 5 और 10 रिजल्टेंट है तो यह X1 वर्टिकल है, तो वर्टिकल तो वर्टिकल दिरेक्शन में, 50 बिजल्ट रही है, लेकिन वर्टिकल नीचे गो, X1 को कम करेंगे, तो क्या लिखेंगे, minus VYves से कम कर रहा है, और साथ मी उप टूर्टिकल नीचे आ रहा है, 5 के COST कंपोने ए, तो कम कर रहा है अब लिखना X2 के लिखा, X2, इस center और इसकी बीश के लोगी है, तो यह जो center तो भाग नहीं रहा है, तम क्या लिखेंगे, 0, बट यह center इस reduction कितने से जा रहा है, बतलो इस reduction, इस reduction, और यह 37 degree है, 37 degree, तो मैं जानना है कि 37 degree, 37 degree horizontal से यह है, horizontal से 37, इस reduction में कितने से जा रहा है, इस इस reduction में कितने से जा रहा होगा, तो इस reduction इस रहा है, तो यह 5, तो यह 5 तो लिखेंगे, और इधर रहेगा, तो 5 से, और यह 10 का कमड़ी भी तो इस रहा हैगा, तो अगर मैं पूछों कि इस पुली का velocity बताईगे, इस रहा है रहा है, तो यह क्या लिखेंगे, 10 cos 37 minus 5, अब तो बढ़ा रहा होगा, क्योंकि जब इस components इस component घटा होगे, तो velocity इधर आएगे, जब velocity इधर आएगी, तो इस दोरी को क्या करेगे, बढ़ाएगे, तो हम लिखेंगे, plus 10 cos 37 degree minus 5, समझ रहा है नो, 10 cos 37 minus 5, अब x में लिखेंगे, अब लिखेंगे, अब लिखेंगे, अब ल लिखेंगे, plus 10 लिखेंगे, अब बराबर, जिरो, अब यहां से minus by बन गया, अब cos इधर कितना होता है, 3 upon 5, तो इबनेगा, minus 3, और इबनेगा, 4 upon 5, तो इबनेगा, plus 8, इबनेगा, minus 5, इबनेगा, plus 10, बराबर 0, तो इबनेगे, कितना, 8 से दिन गया, minus 5, minus 5, तो question में, यह actual में, इस direction ना देखे, इस direction दिया गया velocity, तो इब plus 10 है, तो इस आपको change करना पाएगा, जहां पे 10 होगा, वहां पे minus 10 लिखना पाएगा, direction reverse करना पाएगा, तो इबनेगा, minus, और यह भी बनेगा, minus, जहां जहां पे 10 होगा, वहां पे minus 10, और यह जब 5 meter per second, व जहां जहां आपने 10 लिखा था, आप मैं, minus 10 लिख लिया, calculate करेंगे, तो यह लोगागी, minus 26 meter per second, अब x का velocity निकालनी है, तो इतना तो मैं बोलूंगा कि अगर यह block इसके उपर है, तो इस block की velocity x में वही होगी, जह इसकी होगी, क्योंकि यह इसके साथ contact में है, और इसकी velocity, जो ground frame में है, वो इस दोनों के resultant है, तो इस block की velocity x में कितनी होगी, इस वेच की वही इस block की होगी, क्योंकि यह इसके contact में है, तो यह 10 है और यह 5 है, तो x की direction में जब velocity बननी चाही है, तो कितनी में चाही है, 5 का यह वाला component, मैं इस यह घटाएंगे, तो बनेगा 5 cos 53 degree minus, अ और इसका 10 है, तो इस वाशी ground frame में क्या बनेगे, 5 है और 10 है न, क्योंकि जो 5 है इसके respect में है, और इसका 10 है ground frame में, तो इसका ground frame में क्या बनेगे, इस velocity और इस velocity का resultant, तो 5 हैसे 10 है, तो 5 का sin 53 बनेगा, X की वाला.. x वली वेलस्टी की थी बनेगी bx नेट इकोस तो 5 sin 53 5 sin 53 डिगरी and plus 10 यह बना 10 तो यह बनता है 4 अपन 5 तो वेलो इस 410 तो इस ब्लॉक की वेलस्टी जो होगी c की x में क्या होगी 14 तो हम लोगा आंसर क्या रिचेंगे 14 i cap 26 minus i ने बता रहा है तो वेलस्टी बीचे कर होगी तो क्या है वेलोगी minus 26 j cap and this is answers